लोकसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं वैसे वैसे ही कांग्रेस अपनी रणनीतियों में बदलाव करती हुई देखी जा रही है। इंडिया गठबंधन में समाजवादी पार्टी तो शामिल है ही, लेकिन अब इस गठबंधन में शामिल कराए जाने के प्रयास भी तेज हैं बहुजन समाज पार्टी को लेकर। जी हां, उत्तर प्रदेश में इन दिनों सियासत गरमाई हुई है। दावे किए जा रहे हैं कि जहां एक तरफ akhilesh yadav के सुर एक बार फिर से बदल चुके हैं, बहुजन समाज पार्टी को वह इस गठबंधन में शामिल कराने के लिए कहीं ना कहीं तैयार हो चुके हैं, वहीं दूसरी ही तरफ कांग्रेस यहां पर एक सियासी दांवपेच खेल सकती है। जी हां, लोकसभा चुनाव नजदीक है, सभी दल सियासी चौसर बिछाने में जुट चुके हैं। उत्तर प्रदेश में इंडिया गठबंधन में शहमात का खेल चल रहा है। सीटों को लेकर सपा कांग्रेस में मनमुटाव बना हुआ है और दूसरी ही तरफ कांग्रेस बसपा को गठबंधन में शामिल करने को लेकर प्रयासरत भी है। चर्चाएं तेज हैं कि 15 जनवरी को mayawati अपना जन्मदिन सेलिब्रेट करती हैं और जन्मदिन के खास मौके पर वह दिल्ली पहुंचेंगी और दिल्ली में कांग्रेस के कुछ नेताओं के साथ उनकी मुलाकात भी हो सकती है, चर्चा हो सकती है। जी हां, mayawati के जन्मदिन की बधाई के साथ गठबंधन में शामिल होने को लेकर चर्चा कर सकते हैं कांग्रेस नेता और इसके बाद कांग्रेस समाजवादी पार्टी के साथ भी बैठक करेगी। अब अंदरूनी सूत्रों के मुताबिक दावे ये किए जा रहे हैं कि समाजवादी पार्टी से सीटों को लेकर हो रहे मनमुटाव पर कांग्रेस अपने प्लान बी पर काम कर रही है, लिहाजा वह बहुजन समाज पार्टी के साथ गठबंधन का चुनाव लड़ने की संभावनाएं बरकरार रखना चाहती है और इसको लेकर 12 जनवरी को सपा कांग्रेस की बैठक टलने के बाद कयास तेज हो चुके हैं। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय राय का कहना है कि हम लोग 15 जनवरी को अयोध्या जा रहे हैं। बसपा चीफ से जन्मदिन पर मुलाकात या गठबंधन में शामिल होने संबंधी फैसले शीर्ष नेतृत्व ही करेगा। अब देखना होगा कि आखिरकार mallikarjunkhadge का फैसला क्या कुछ होता है, क्योंकि दावे ये किए जा रहे हैं कि जहां एक तरफ akhilesh yadav ने 65 लोकसभा सीटों की मांग की थी, लेकिन अब वह 35 मांगते हुए नजर आ रहे हैं और ऐसे में देखा जाए तो इनमें से कुछ लोकसभा सीटें कांग्रेस रखेगी तो वहीं रालोद को 5 सीटें मिलेंगी और बहुजन समाज पार्टी को भी सीटें देने को वह तैयार हो चुके हैं। देखना होगा कि akhilesh yadav जो मांग कर रहे हैं वो मांग पूरी की जाएगी या फिर यहां पर महत्व अब बहुजन समाज पार्टी को दिया जाएगा। अगर ऐसा होता है तो akhilesh yadav के लिए किसी झटके से कम नहीं माना जाएगा। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए next9news।